Hello friends, welcome to Watcher Addictive. आज हम एक्सप्लेन करेंगे रोमांटिक फैंटेसी मूवी को, जिसे दो हज़ार सात में रिलीज़ किया गया था, जिसका नाम है Penelope, जिसे डायरेक्ट किया था मार्क प्लानस्काई ने। और बात करें इसकी I am D B rating के बारे में, जो है six point seven out of ten star. इस कहानी में हम देखेंगे एक ऐसी लड़की को जो इंसान नहीं होती बल्कि पिग होती है, और ये सब होता है उसके साथ एक श्राप के कारण जो कुछ पांच पीढ़ियों पहले उन्हें मिला था। मूवी के स्टार्ट होते ही हम एक रॉयल फैमिली को देखते हैं जिन्हें बिल्हन कहा जाता है, और बिल्हन फैमिली के एक मेंबर रॉल्फ को उन्हीं की नौकरानी क्लारा से प्यार हो जाता है और वो उससे शादी करना चाहता है। जब वो अपनी शादी की बात करने के लिए अपनी फैमिली के पास जाता है तो सभी उसका मजाक उड़ाते हैं, जिससे उसे इंसल्टिंग लगता है और उसे लगता है कि वो एक बेवकूफ़ है जो अपनी नौकरानी से शादी करने जा रहा था, और इसीलिए राल्फ किसी और से शादी कर लेता है, जिससे क्लारा बहुत दुखी हो जाती है और सुसाइड कर लेती है क्योंकि वो प्रेग्नेंट थी। जब ये बात क्लारा की माँ को पता चलती है, जो कि एक डायन होती है, तो वो बिल्हन फैमिली को एक श्राप देती है। अगर बिल्हन फैमिली में कोई भी लड़की हुई तो उसे भी रिजेक्शन और मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा और उसका चेहरा पिग की तरह होगा, और ये श्राप तब तक नहीं हटेगा जब तक कोई इसी तरह उसे एक्सेप्ट ना कर ले। फिर समय बीत जाता है और पांच पीढ़ियों तक बिल्हन फैमिली में सिर्फ लड़के ही होते हैं, लेकिन सिक्स्थ जनरेशन में उनके यहाँ एक लड़की का जन्म होता है जिसका नाम वो Penelope रखते हैं, और उसे देखकर उसकी माँ जेसिका बहुत तेज़ चिल्लाने लगती है क्योंकि श्राप के मुताबिक उसका चेहरा एक पिग की तरह था। फिर उसका हस्बैंड उसे समझाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो नहीं समझती। वो कहती है कि वो अपनी बेटी की सर्जरी करवाएगी, लेकिन डॉक्टर उसकी बेटी का एक्सरे देखकर साफ मना कर देते हैं और कहते हैं इसमें Penelope की जान भी जा सकती है। फिर हम देखते हैं मीडिया में ये बात आग की तरह फैल जाती है कि बिल्हन फैमिली में एक लड़की ऐसी पैदा हुई है जिसका फेस पिग की तरह है, और इसी न्यूज़ के चलते इनके घर में एक रिपोर्टर घुस जाता है क्योंकि वो Penelope की फ़ोटो लेना चाहता था, इसलिए वो चुपके से उनके घर में घुसता है, जिसे जेसिका देख लेती है और उसके हाथ में कैमरा देखकर उस पर अटैक कर देती है, जिससे उस रिपोर्टर की आंख फूट जाती है। तो वो वहाँ से भाग जाता है, लेकिन जेसिका मीडिया की वजह से बहुत डर जाती है और वो Penelope को मीडिया से दूर रखने के लिए उसकी फेक डेथ का नाटक करती है। फिर Penelope को हमेशा घर पर ही रखा जाता है और वहीं पर वो अपनी एजुकेशन कंप्लीट करती है। और यहाँ पर जेसिका Penelope का बहुत ज़्यादा ध्यान रखती थी ताकि उसकी शादी किसी अच्छे लड़के से हो सके। Penelope के अठारह साल के होने पर जेसिका एक मैरिज ब्रोकर को बुलाती है जो Penelope के लिए रिश्ता लाती है, लेकिन Penelope का फेस देखकर हर लड़का भाग जाता है। सात साल तक ऐसा ही चलता रहता है, लेकिन जो भी लड़का उसे देखने आता था उसे जाते वक्त एक एग्रीमेंट पर साइन करना पड़ता था जिसमें वो Penelope के बारे में किसी से भी बात नहीं करेगा। फिर हम देखते हैं उसे एक बैड बॉय देखने आता है जिसका नाम एडवर्ड होता है, और वो Penelope को देखने के बाद यहाँ से भाग जाता है और एग्रीमेंट पर साइन नहीं करता। फिर वो पुलिस स्टेशन में जाकर इस बात की कंप्लेंट करता है।
वो कहता है बिलन फैमिली में एक इंसानी पिग है जो मुझे जिंदा खाने वाला था, लेकिन पुलिस उसकी बातों पर विश्वास नहीं करती और उसे एक रात के लिए जेल में डाल देती है। फिर अगले दिन न्यूज़पेपर में एक न्यूज़ छपी होती है कि एडवर्ड का दिमागी संतुलन ठीक नहीं है, वो पागलों जैसी बातें कर रहा है। एडवर्ड इस न्यूज़ को पढ़कर बहुत ज़्यादा बौखला जाता है और वो उस न्यूज़ रिपोर्टर के पास जाता है क्योंकि उसके मुताबिक वो सिटी का होने वाला मेयर है और इस न्यूज़ को पढ़ने के बाद उसके फादर पता नहीं उसके साथ क्या करेंगे। वो कहता है वो पागल नहीं है, उसने सच में एक पिग की शक्ल वाली लड़की को देखा है, लेकिन उसकी बातों पर कोई विश्वास नहीं करता और सिक्योरिटी गार्ड उसे बाहर निकाल देते हैं। लेकिन उसकी बात लेमोन सुन लेता है, जो वही आदमी होता है जिसकी आंख कुछ साल पहले Penelope की मॉम ने फोड़ दी थी। फिर ये दोनों एक टीम बन जाते हैं। इसलिए रिपोर्टर एक कसीनो में जाता है जहां वो एक गैम्बलर से मिलता है जिसका नाम मैक्स होता है। मैक्स एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करता है, लेकिन मैक्स की गैम्बलिंग के कारण उसे पैसों की भी ज़रूरत होती है, तो उस काम के लिए मान जाता है। फिर रिपोर्टर मैक्स को एक कोड देता है जिसमें एक कैमरा फिक्स होता है जिससे वो Penelope की फ़ोटो ले पाए। वो उसे बताता है कि मैक्स जब भी अपना हाथ उठाएगा तब एक फ़ोटो क्लिक होगी। इसके बाद मैक्स Penelope के घर जाता है। वहाँ पर और भी काफ़ी सारे लड़के Penelope को देखने के लिए आए थे। फिर मैरिज ब्रोकर सभी लड़कों के साथ मैक्स को वहाँ पर बैठा देती है। उसी टाइम मैक्स सोफे के पीछे छुपकर कैमरे की पोजीशन को ठीक करने लगता है। फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं जेसिका के कहने पर Penelope उस रूम के अंदर आती है और जैसे ही वो लड़के Penelope को देखते हैं हर बार की तरह सभी लड़के वहां से भाग जाते हैं। फिर Penelope वापस अपने रूम में जाती है और उसके रूम में वन वे मिरर होता है जिसमें से बाहर वो मैक्स को देखती है। तब Penelope को लगता है मैक्स ने उसे देख लिया है और उसे देखकर वो यहाँ से भागा नहीं था। फिर मैक्स Penelope की एक बुक को उठा लेता है जो उसकी फेवरेट बुक होती है। Penelope को ऐसा लगता है कि वो इस बुक को चुरा रहा है, इसलिए वो उसे एक बुक की कॉपी ऑफर करती है जिससे वो उसे घर ले जा सके और वो उससे वन वे मिरर के थ्रू ही बात कर रही होती है। कुछ टाइम बात करने के बाद वो वहाँ से जाने का नाटक करती है। मैक्स भी वहाँ से बुक ले जाने का नाटक करता है, लेकिन उसे इस बात का यकीन होता है कि Penelope अब भी उसे देख रही है और होता भी कुछ ऐसा ही है। फिर Penelope उसे कल दोबारा आने के लिए इनवाइट करती है और ये देखकर जेसिका खुशी से रो पड़ती है कि फाइनली एक ऐसा लड़का है जो Penelope को देखकर नहीं भागा और उससे बात भी की। फिर जब मैक्स बाहर आता है तब रिपोर्टर और एडवर्ड उससे फ़ोटो के लिए पूछते हैं। तब मैक्स कहता है मैं उसकी फ़ोटो नहीं ले पाया और उसने मुझे कल फिर से इनवाइट किया है। फिर अगले दिन मैक्स फिर से उस मेंशन में जाता है और उसी मिरर के थ्रू Penelope से बात करता है। वो उसके लिए गाना परफॉर्म करता है और उसके साथ चेस भी खेलता है। फिर बातों ही बातों में मैक्स Penelope से बाहर चलने के लिए कहता है, लेकिन Penelope बात को टाल देती है। फिर से अगले दिन मैक्स Penelope से मिलने जाता है। तब उसके लिए पियानो प्ले करता है, लेकिन वो ठीक से ना प्ले करके नाटक करता है, जिससे Penelope उसे इंस्ट्रक्शन देती है और ख़ुद बाहर आकर उसे सिखाती है। मैक्स उसे देखकर एकदम से चौंक जाता है, लेकिन वो और लड़कों की तरह वहाँ से नहीं भागता। मैक्स Penelope की नोज़ को टच करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाता है, तभी उसके कोट में लगे कैमरे से फ़ोटो क्लिक हो जाती है और मैक्स एकदम से शिट बोलता है। लेकिन Penelope को ऐसा लगता है कि उसने उसे देखकर ऐसा कहा है, इसलिए Penelope रोते हुए वहाँ से जाने लगती है।
फिर मैक्स वहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग को दूर करने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता क्योंकि Penelope उससे बात नहीं करना चाहती थी, इसलिए मैक्स वहाँ से चला जाता है। जेसिका और ब्रोकर उसे रोकने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन वो मैक्स को उस रिपोर्टर से बात करते हुए देख लेते हैं। फिर जेसिका समझ जाती है कि मैक्स रिपोर्टर का आदमी है जो Penelope की फ़ोटो लेने आया था, लेकिन मैक्स कैमरा रिपोर्टर को नहीं देता और उसे तोड़ देता है और वापस Penelope के पास जाकर कहता है कि वो कोई जासूस नहीं है। तब Penelope कहती है उसके ऊपर एक श्राप है और अगर मैक्स उससे शादी कर लेगा तो उसके ऊपर से वो श्राप ख़त्म हो जाएगा और अगर फिर भी श्राप ख़त्म नहीं हुआ तो Penelope अपनी जान खुद ही ले लेगी। लेकिन मैक्स Penelope से शादी करने के लिए मना कर देता है। फिर Penelope बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाती है, इसलिए वो अपने घर से बाहर निकल जाती है। अब यहाँ पर Penelope के लिए दुनिया बिल्कुल एक नई दुनिया थी, क्योंकि आज तक उसने अपनी ज़िंदगी सिर्फ अपने घर में ही बिताई थी। फिर वो इस दुनिया को देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और उसे यहाँ पर कोई परेशानी भी नहीं होती क्योंकि उसने अपने फेस पर मास्क पहन रखा होता है। फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं जेसिका Penelope के जाने के बाद काफ़ी ज़्यादा परेशान और दुखी होती है, लेकिन तभी Penelope का फ़ोन आता है और वो अपनी मॉम को गुड बाय कहती है, जिसके बाद वो एक होटल में जाती है और एक रूम रेंट पर लेती है, जिसके लिए वो अपनी मॉम का क्रेडिट कार्ड यूज़ करती है। फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं मैक्स Penelope के साथ बीते हुए पलों को याद कर रहा होता है और रिपोर्टर को भी ये बात पता चल जाती है कि Penelope अपने घर से भाग चुकी है और वो एडवर्ड के साथ जाकर Penelope का स्केच बनवाता है ताकि वो उसे इनाम के साथ पेपर में छपवा सके, मतलब किसी को भी Penelope मिलेगी तो उसे इनाम दिया जाएगा। लेकिन एडवर्ड Penelope की फेस से इतना ज़्यादा डरा हुआ था कि वो उसका एक खतरनाक फेस बनवा देता है। फिर Penelope उस न्यूज़पेपर में छपे अपने फ़ोटो को देखकर डिसाइड करती है कि वो अपना फ़ोटो न्यूज़ रिपोर्टर को खुद देगी। वो न्यूज़ रिपोर्टर को कॉल करती है और इनाम के बदले अपनी फ़ोटो देने के लिए कहती है। Penelope एक फ़ोटोशॉप की दुकान में जाकर अपना फ़ोटो निकाल लेती है और रिपोर्टर को दे देती है। जब रिपोर्टर उसका फेस देखता है तो उसे गिल्ट होता है कि एडवर्ड का बनवाया हुआ स्केच बहुत ज़्यादा ख़राब होता है, रियलिटी में Penelope इतनी ज़्यादा खतरनाक नहीं दिखती। जब मैक्स Penelope की फ़ोटो देखता है तो वो उसे इंस्पायर होता है और वो गैम्बलिंग का रास्ता छोड़कर पियानो प्ले करने का काम स्टार्ट कर देता है। फिर Penelope एक बार में जाती है जहां उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है। इस लड़की का नाम एनी होता है। फिर बातों ही बातों में एनी Penelope से कहती है कि मेरे कान बहुत अजीब है, पर मैं इन्हें दिखाने से नहीं डरती क्योंकि मैं Penelope नहीं हूँ। दरअसल एनी ने भी Penelope की न्यूज़ अखबार में पढ़ी थी। फिर Penelope उससे बहुत इंप्रेस होती है और उसके साथ पूरा शहर घूमती है और ये काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं। वो दोनों साथ में काफ़ी टाइम स्पेंड करते हैं, लेकिन रास्ते में जेसिका Penelope को ढूंढते हुए उसे मिल जाती है, लेकिन Penelope अपनी मॉम को देखकर भागने लगती है और एक बार में पहुंच जाती है जहां वो तुरंत बेहोश हो जाती है। तब एनी उसका मास्क हटा देती है। फिर उन्हें Penelope की सच्चाई के बारे में पता चल जाता है और जेसिका उसे घर ले जाती है।
लेकिन उनके घर के बाहर मीडिया और पब्लिक की काफ़ी भीड़ थी। तब Penelope बिना मास्क के उनके सामने आती है और उनके हर सवाल का जवाब देती है और Penelope के इस अंदाज को पब्लिक काफ़ी ज़्यादा पसंद करती है और बिना किसी के रोक टोक के एनी के साथ घूमने जाती है। जब मीडिया इस बारे में एडवर्ड से पूछती तब वो कहता है कि उसे कुछ समझ नहीं आ रहा। इसके बाद हम देखते हैं एडवर्ड के फादर एडवर्ड को Penelope से शादी करने के लिए कहते हैं, क्योंकि सारी पब्लिक Penelope के साथ थी, क्योंकि वो Penelope का फ़ायदा उठाकर मेयर बनने की कोशिश करते हैं। क्योंकि पहले एडवर्ड Penelope की गलत इमेज को सबके सामने लाया था, लेकिन अब उसे सभी पसंद करते हैं और सब उसके साथ हैं। और अगर एडवर्ड Penelope से शादी कर लेगा तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन एडवर्ड शादी करने के लिए मना करता है, लेकिन उसके फादर के फोर्स करने पर वो शादी करने के लिए हाँ कर देता है। फिर हम देखते हैं Penelope एक बार में जाती है जहाँ उसे मैक्स मिलता है। फिर मैक्स उसे सच्चाई बताने की कोशिश करता है, लेकिन उसके बोलने से पहले ही Penelope वहाँ से चली जाती है। इसके बाद एडवर्ड Penelope के रिश्ते के लिए उसके घर आता है, जिससे जेसिका बहुत खुश होती है, लेकिन Penelope शादी के लिए मना कर देती है, लेकिन जेसिका फोर्स करके उसे मना लेती है। फिर हम देखते हैं रिपोर्टर को ये बात पता लगती है, जो आदमी उसे बाहर में मिला था वो मैक्स नहीं था, वो जॉनी था। फिर जॉनी Penelope की पार्टी में जाता है, जहां वो उसे समझाने की कोशिश करता है कि एडवर्ड सही आदमी नहीं है, लेकिन एडवर्ड जॉनी को वहां से ले जाता है और उसे कहता है कि फाइनली मैं उससे शादी कर रहा हूं, क्योंकि कोई और उससे शादी नहीं कर रहा है, और अब अगर मैंने ऐसे नहीं किया तो वो बहुत दुखी होगी और उसका श्राप नहीं टूटेगा। तब ऐसी बातें सुनकर जॉनी वहाँ से चला जाता है। फिर रिपोर्टर जॉनी से मिलने आता है, क्योंकि उसे भी पता होता है कि जॉनी Penelope को पसंद करने लगा है, लेकिन जॉनी रिपोर्टर से कहता है कि वो Penelope से शादी नहीं कर सकता क्योंकि वो ब्लू ब्लड नहीं है जिससे Penelope का श्राप टूटे, क्योंकि वो उसे प्यार नहीं करती। जब रिपोर्टर Penelope के यहाँ जाता है तब ब्रोकर और जेसिका को जॉनी के बारे में बताता है। फिर ये लोग सारी बातें सोचते हैं, शायद इसीलिए उसने Penelope से शादी करने के लिए मना किया था क्योंकि वो ब्लू ब्लड नहीं है। लेकिन जेसिका ब्रोकर को कुछ भी ना बताने के लिए कहती है। फिर हम देखते हैं शादी के टाइम पर Penelope शादी करने से मना कर देती है और वहाँ से भाग जाती है, क्योंकि वो श्राप तोड़ने के लिए किसी ऐसे इंसान से शादी नहीं कर सकती जिससे वो प्यार नहीं करती। फिर Penelope कहती है कि वो जैसी भी है खुद को पसंद करती है। ये कहते ही Penelope बेहोश हो जाती है और जब वो होश में आती है तो वो देखती है वो पूरी तरह ठीक हो चुकी है। और यही उस डायन का श्राप का तोड़ था कि आप जैसे भी हो वैसे खुद को पसंद करो। फिर हम देखते हैं पच्चीस साल के बाद उनका बटलर जॉब छोड़ देता है, क्योंकि वो और कोई नहीं बूढ़ी डायन होती है जो उन पर नज़र रखी थी। फिर काफ़ी टाइम गुजर जाता है और Penelope स्कूल में बच्चों को पढ़ाने लगती है। फिर हैलोवीन वाले दिन Penelope को वो फाइल मिलती है जो रिपोर्टर वहाँ पर लाया था और हम देखते हैं हैलोवीन पार्टी में सभी ने Penelope के फेस मास्क को पहन रखा था। फिर हम देखते हैं Penelope भी एक मास्क पहन लेती है और जॉनी से मिलने जाती है, लेकिन जॉनी उसे नहीं पहचान पाता और बातों ही बातों में उसे पता चल जाता है कि ये Penelope है। फिर जॉनी के मुंह से सच सुनकर Penelope वहाँ से जाने लगती है। तब जॉनी उसे किस करता है और उसे अपने प्यार का इजहार करता है और वो उससे माफ़ी भी मांगता है क्योंकि उसके पास श्राप तोड़ने की पावर नहीं थी। तभी Penelope अपना मास्क उतार कर कहती है कि ये पावर हमेशा से मेरे पास थी और ये मैंने कर लिया। फिर हम देखते हैं ये स्टोरी Penelope बच्चों को सुनाती है और इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है। I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।